सबसे बड़ा, सबसे फेलियर डिपार्टमेंट आपका जो रिसेंट टाइम में है, वो बैटिंग नहीं है, वो फास्ट बॉलिंग भी नहीं है। सबसे फेल्ड डिपार्टमेंट है आपका स्पिन डिपार्टमेंट, जिसकी वजह से pakistan एशिया कप भी हारा। और जो एक मेजर रीजन था, सबने बाबर आजम की कप्तानी पर सवाल उठाए, सबने मैनेजमेंट पर सवाल उठाए, सबने फास्ट बॉलर्स पर सवाल उठाए, लेकिन सबसे मेन रीजन था pakistan का एक शर्मनाक प्रदर्शन जो वर्ल्ड कप में था, वो था स्पिनर्स का बिल्कुल ऑर्डिनरी दिखना। वो स्वागत है जी आपका स्पोर्ट्स आवर पर और जुड़ गए एक बड़ी अपडेट के साथ। बड़ी ब्रेकिंग आ रही है pakistan खेमे से। pakistan ने 360 चेंज कर दिया है जी अपने पूरे सिस्टम में। ज़का अशरफ साहब की ये लेडी जो पूरी पीसीबी है, आपने सारी अपने आप कह सकते हैं जितने भी आपके ऑफिशियल्स थे मैनेजमेंट में, कोचेस से लेकर कप्तान से लेकर हर फॉर्मेट में स्पेसिफिकली आपने बदल दिया है सब कुछ। बॉलिंग कोचेज एंड आप कोचेज, डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट, सारा बदलाव हो चुका है और कहीं ना कहीं इसे देखा जा रहा है कि ये टीम की बेहतरी के लिए होगा। सबसे बड़ा, सबसे फेलियर डिपार्टमेंट आपका जो रिसेंट टाइम में है वो बैटिंग नहीं है, वो फास्ट बॉलिंग भी नहीं है। सबसे फेल्ड डिपार्टमेंट है आपका स्पिन डिपार्टमेंट, जिसकी वजह से pakistan एशिया कप भी हारा। और जो एक मेजर रीजन था, सबने बाबर आजम की कप्तानी पर सवाल उठाए, सबने मैनेजमेंट पर सवाल उठाए, सबने फास्ट बॉलर्स पर सवाल उठाए, लेकिन सबसे मेन रीजन था pakistan का एक शर्मनाक प्रदर्शन जो वर्ल्ड कप में था, वो था स्पिनर्स का बिल्कुल ऑर्डिनरी दिखना, वो भी सब कॉन्टिनेंट जैसी कंडीशंस में, जहां पर बाकी टीम के स्पिनर्स की आप देख सकते हैं स्टैट्स pakistan से फार बेटर थे।
भी खड़ी हो गई।
ना ही आपको शादाब बेहतर दिखे, ना ही आप देख रहे हैं नवाज ने कुछ ज्यादा बेहतर करा, और आपने इस तरीके से देखा कि वो परफॉर्मेंसेज ही नहीं आई और उसके बाद ही आपने देखा एक डिबेकल वहां पर हुआ। अब एक बड़ा बदलाव वहां पर कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया का ऐतिहासिक दौरा आने वाला है। ऑस्ट्रेलिया बहुत समय में से वहां पर नहीं कुछ, अ, pakistan ने ज्यादा कुछ करा नहीं है ऑस्ट्रेलिया जाकर, लेकिन इस बार वो उम्मीद जता रहे हैं कि वो बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस देंगे। लेकिन उससे पहले एक बड़ी अपडेट आ गई है, जैसे कि आप पीछे देख सकते हैं, दो former champions Umar Gul legendary fast bowler pakistan के, उनकी कंट्रीब्यूशन रही है 2007 में जब फाइनल में पहुंचे थे, बहुत जबरदस्त, अ, परफॉर्मेंस था उनका pakistan की तरफ से। और 2009 वर्ल्ड चैंपियन सईद अजमल भी एक आप कह सकते हैं लास्ट रिकॉग्नाइज्ड जो एक क्वालिटी स्पिनर pakistan ने प्रोड्यूस करा था। pakistan फास्ट बॉलर्स प्रोड्यूस करता है तगड़े, एक से एक फास्ट बॉलर उन्होंने एटीज, नाइंटीज, टू थाउजेंड्स, टू थाउजेंड टेंस में भी प्रोड्यूस करे हैं, लेकिन स्पिनर्स वो एक ऐसी हो गई है क्वालिटी जो pakistan में एक्सटेंड होती हुई जा रही है।
भी खड़ी हो गई।
लेकिन सही समय पर अब सईद अजमल को ये ड्यूटी मिल गई है और कहीं ना कहीं देखते हैं भाई इसका क्या अब इफेक्ट देखने को मिलता है, क्या इंपैक्ट देखने को मिलता है। बट बहरहाल ये एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है, क्योंकि आपने देखा है कि अभी आपने देखा कि pakistan के पास जूनियर क्रिकेट में, चाहे डोमेस्टिक क्रिकेट हो, कायदे आजम ट्रॉफी में आपने देखा है, पीएसएल में आपने देखा है, आपके पास कुछ स्पेशल स्पिनर्स हैं। अबरार की आप बात कर लीजिए, आपने इस वक्त जाहिद महमूद को देखा और उस तरीके से सूफियान मुकीम है, कासिम अकरम है, तो आपके पास क्वालिटी बेट्स हैं जिन पर आप दांव लगा सकते हो। और गोइंग फॉरवर्ड आपको पता है सबसे बड़ा असाइनमेंट कौन सा आने वाला है। Let alone Australia test series पर मैं इतना फोकस नहीं कर रहा, ऑस्ट्रेलिया में स्पिनर्स इतना ज्यादा रोल नहीं प्ले करते, वहां पर आपने नोमान अली को बैक करा है। लेकिन आपको पता है छह सात महीने बाद आपका वेस्ट इंडीज यूएसए में वर्ल्ड कप खेला जाएगा और अगर आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्वालिटी स्पिनर्स को ग्रूम नहीं कर रहे हो तो भूल जाओ भाई वो वर्ल्ड कप भी। कहीं ना कहीं उनके लिए road to world cup start हो गया है। और जो वहां पर अनाउंस हुए हैं वो है जी सईद अजमल।
वो भी खड़ी हो गई।
मैं आपको मीडिया एडवाइजरी सब कुछ आपको पढ़ के बताऊंगा, लेकिन ओवरऑल सारी चीजें जो अभी आ रही हैं सामने वो यही है। उमर गुल को दोबारा से रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल गई है और इससे पहले भी वो pakistan team के साथ एसोसिएटेड रहे हैं। सबसे पहले मॉर्ने मॉर्कल नहीं, अगर आप कह सकते हैं कि भाई pakistan का जो पूरा जो कोचिंग स्टाफ था, कोचिंग ग्रुप था, सबसे पहले उन्होंने ही वहां पर आप कह सकते हैं स्टेप डाउन करा। और उसके अलावा आप देखते हैं स्टेप डाउन इन सेंस कि उनका टेन्योर खत्म हो गया था और रिन्यू नहीं हुआ उनका कॉन्ट्रैक्ट। फिर यही सबसे बड़ा सवाल था कि भाई pakistan स्पिन डिपार्टमेंट पे बिल्कुल ही फ्लैट नजर आया है, बिल्कुल ऑर्डिनरी नजर आया है। और अब उन सभी चीजों को देखते हुए वहां पर सईद अजमल को मौका मिला है। देखिए आपने लेजेंडरी अब्दुल कादिर, मुशी भाई जो नाइंटीज़ में आप देखते थे कि भाई बहुत जबरदस्त बॉलिंग वो भी करते थे, क्वालिटी लेग स्पिनर्स प्रोड्यूस करता था pakistan उस समय। और फिर आते हैं आपके पास आपके arguably the greatest off spinner Saeed Ajmal से आप करते हो कंपैरिजन, लेकिन हाँ सकलेन मुश्ताक वॉज लेजेंडरी, उनके करियर की वो लॉन्जिविटी नहीं हो पाई, लेकिन हम सब जानते हैं कि जितना भी उन्होंने इंपैक्ट क्रिएट करा था भाई pakistan की पेस तिकड़ी की बात होती थी, लेकिन सकलेन मुश्ताक एक लेजेंडरी स्पिनर वहां पर रहे।
वो भी खड़ी हो गई।
टू थाउजेंड्स में आते हैं तो आपको ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता, लेकिन दानिश कनेरिया जब आते हैं 2004 का वो दौरा हम सबको याद है। दानिश कनेरिया pakistan जैसी विकेटों पर जहां पर आप देखते थे कि यार स्पिनर्स उतना ज्यादा मार्क नहीं छोड़ पाए थे, उतनी अपनी छाप नहीं छोड़ पाए थे, उस समय दानिश कनेरिया भाई is one of the leading wicket takers for pakistan। लेकिन आप देख रहे हो इक्का दुक्का पेसर्स आप दुनिया के गा सकते हो, पेसर्स आप दुनिया भर के बता सकते हो कि ये रहे हैं, और फास्ट बॉलिंग पर ही ज्यादा ध्यान रहता है। अगर आप pakistan में देखोगे पीएसएल में भी आप फास्ट बॉलर्स को ही फास्ट ट्रैक करते हो pakistan team के लिए, लेकिन आप सब कॉन्टिनेंट की टीम होकर अगर आप क्वालिटी स्पिनर्स नहीं प्रोड्यूस कर रहे तो आप बड़े इवेंट्स नहीं जीत सकते। यही एक मेन रीजन रहा कि श्रीलंका में जाकर भी, जहां पर इवन अफगानिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका सबके स्पिन डिपार्टमेंट आपसे बेहतर थे, इस वर्ल्ड कप में सबसे खराब रेशियो, मतलब आप कह सकते हैं विकेट पर बॉल्स आप देख लीजिए, एवरेज, इकॉनमी, pakistan की टीम सबसे नीचे लगी हुई थी।
वो भी खड़ी हो गई।
इवन ये एक आप कह सकते हैं कि इस पर आप बहुत सवाल भी उठा सकते हैं, लेकिन नीदरलैंड्स और आपकी जो बाकी कंपैरेटिवली हम बात करते हैं, बांग्लादेश, श्रीलंका, सबके स्पिनर्स ने कंपैरेटिवली बेटर करा।